तो दोस्तों, ये एक छोटा सा गांव होता है। ये कहानी है एक दयालु मोहन की और एक उसका भाई Harami chandu की। ये दोनों उसके खेतों को बारी बारी से रात को संभालने के लिए जाया करते थे। अरे मोहन, अभी तक तू यहाँ पे क्या कर रहा है? तू भूल गया है क्या? आज तेरे को हम दोनों का खेत संभालने के लिए जाना है। अरे नहीं नहीं चंदू भाई, मैं नहीं भूला हूँ, बस अभी जाने ही वाला हूँ खेतों को संभालने के लिए। ऐसा कहने के बाद ये मोहन खेतों को संभालने के लिए जाने लगता है। खेतों में पहुँचते पहुँचते वहाँ पे रात हो जाती है। वहाँ जाकर ये मोहन देखता है तो उसके खेत में दो सुअर घुस चुके थे। तभी जल्दी जल्दी जाके ये मोहन वो दो सुअरों को भगा देता है। सुअरों को भगाने के बाद थोड़ी देर तक आराम करने के लिए वहाँ पे बैठ जाता है। और तभी थोड़ी ही देर के बाद फिर से वो दोनों सुअर इस चंदू के खेत में आ जाते हैं। और तभी फिर से ये मोहन उस दोनों सुअरों को भगाने के लिए जाता है। और ऐसे ही सुअरों को भगा भगा के सुबह भी हो जाती है। सुबह होने के बाद ये दयालु मोहन उसके घर पे जाने लगता है। घर पहुंचने के बाद ये दयालु मोहन उस चंदू के पास जाता है और उसको बताता है कि अरे चंदू भाई, आज तो मैं सुअरों को भगा भगा के बहुत ही ज्यादा थक चुका हूँ और वैसे भी आज सुअरों को संभालने की बारी तुम्हारी है। ऐसा कहने के बाद ये दयालु मोहन उसके घर पे चला जाता है। और तभी थोड़ी ही देर के बाद शाम भी हो जाती है। शाम होने के बाद ये Harami chandu खेतों को संभालने के लिए जाने लगता है। जब ये चंदू खेतों में जाकर देखता है तो मोहन के खेत में दो सुअर घुस चुके थे। और तभी ये चंदू खुद से खुद बात करने लगता है, अरे ये तो मोहन के खेत में सुअर घुस चुके हैं, मैं तो नहीं उसको भगाने वाला। अगर मेरे खेत में वो सुअर घुस चुके होते तो मैं उसको आराम से जाके भगा देता। ऐसा कहने के बाद ये Harami chandu उस सुअरों को भगाने के लिए नहीं जाता है। तो दोस्तों, आप ये दोनों में से किसके जैसे बनना चाहोगे? और एक बात दोस्तों, आपका भी अगर भाई है तो आप कभी भी इस चंदू की तरह उसके साथ गद्दारी कभी मत करना।